हेलो फ्रेंड्स, नेहा's कुकिंग में आपका स्वागत है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ Domino's Style Garlic bread, जो बहुत ही सुंदर और खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। तो अगर आप भी चाहते हैं ऐसा Garlicbread बनाना तो देखना ना भूलें ये वीडियो। तो आज की रेसिपी स्टार्ट करने से पहले जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए उसमें है डेढ़ कप मैदा और साथ ही मैंने यहाँ लिया है दो चम्मच यीस्ट, इसके साथ ही लिया है आधा कप वार्म वाटर, इसके साथ ही हम लेंगे आधा चम्मच सॉल्ट, इसके साथ ही एक चम्मच शुगर एंड चॉप्ड गार्लिक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले मैंने एक बॉल लिया है, उसमें मैं ऐड करूँगी आधा कप वार्म वाटर और इसके साथ ही इसमें मैं ऐड करूँगी एक चम्मच शुगर। शुगर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ हमें यीस्ट डालने से पहले वार्म वाटर लेना ज़रूरी है। और अब इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच यीस्ट। यीस्ट आपको कहीं भी मार्केट में मिल जाएगा। और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए कहीं भी गर्म जगह पर रख देंगे, वार्म प्लेस पर हम इसे रख देंगे। और 10 से 15 मिनट के बाद ये अच्छे से इस तरह से हो गया है। और अब हम अपना मैदा है जो उसका एक डो अच्छे से तैयार कर लेंगे। तो हमने मैदा ले लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चॉप्ड गार्लिक। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच नमक। साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे हमारा यीस्ट जो हमने पहले से वार्म वाटर में डालकर रखा हुआ है, उससे थोड़ा-थोड़ा करके हमें ऐड करना है मैदे में, एक साथ ऐड नहीं करना है। और अच्छे से इसे मिक्स करना है अपने हाथों से। Give it a good mix. Mix करने के बाद हम इसे अच्छे से अपने हाथों से पंच देंगे और एक बिल्कुल प्लेन सरफेस, साफ सरफेस के ऊपर हम इसको अच्छे से मल लेंगे। बिल्कुल रेडी है। तो हम इसे एक प्लेन सरफेस पर लेकर और अच्छे से इसे मथेंगे ताकि इसके अंदर किसी भी तरह के कोई लम्प्स, कोई गांठें ना रह जाएं। और अब इसे हम एक कपड़ा लेकर, साफ कपड़ा लेकर इसे अच्छे से ढक देंगे और तीन से चार घंटे के लिए एक वार्म प्लेस पर रख देंगे ताकि इसमें खमीर अच्छे से उठ जाए। और तीन से चार घंटे बाद मैं देखती हूँ कि ये बिल्कुल फूला हुआ है और ये बिल्कुल रेडी है हमारी Garlicbread बनाने के लिए। तो अब हम इसमें थोड़ा सा सूखा मैदा लेके डालेंगे और इसे अच्छे से पंच देंगे।
ताकि ये बिल्कुल सेट हो जाए ये मैदा और हमारा ये तैयार है बिल्कुल Garlicbread बनाने के लिए। Garlicbread को ना तो हमें अवन में बनाना है, ना हम इसे बनाएंगे माइक्रोवेव में, हम इसे बनाएंगे कढ़ाई में। तो उसके लिए मैंने एक कढ़ाई को पहले से ही प्रीहीट करना रख दिया, उसके तले में मैंने नमक ऐड कर लिया है। साथ ही मैंने एक प्लेट पर सिल्वर फॉयल चढ़ा लिया है जिस पे अपना Garlicbread हमें बेक करना है। तो इसके साथ हम सबसे पहले लेंगे garlicbutter बनाएंगे। तो बटर बनाने के लिए हम एक चम्मच लेंगे बटर, उसमें ऐड कर लेंगे chopped garlic and red chilli flakes and oregano भी इसमें मिक्स कर देंगे। तो ये रेडी है हमारा garlicbutter। और अब Garlicbread बनाने के लिए हमने लिया एक रोलर, उस पर मैंने सूखा मक्की का आटा ले लिया है। साथ ही मैंने अपने डो को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। एक पार्ट को मैं इस पर रोल करूँगी, तो यहाँ मैं इसको रोल करूँगी और ये मक्की के आटे के ऊपर बहुत अच्छे से रोल हो जाता है और चिपकता भी नहीं है ये बिल्कुल। आप मक्की के आटे की जगह सूजी का भी यूज़ कर सकते हैं। और हम इसे अच्छे से रोल कर लेंगे। अच्छे से रोल कर लिया है। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे garlicbutter जो मैंने पहले से ही रेडी करके रखा हुआ है। तो हम इसे इस तरह से बीचों बीच लगा लेंगे। किनारे हमें थोड़े खाली छोड़ने हैं क्योंकि हमें उसको ऊपर थोड़ा पानी लगाना पड़ेगा इसको साइड से चिपकाने के लिए। और अगर हम garlicbutter लगा देंगे तो ये किनारे बिल्कुल एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं, तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है। और अब हम इसके ऊपर लगाएंगे मोज़रेला चीज़। तो यहाँ मैं इसको अच्छे से स्प्रेड कर दूंगी मोज़रेला चीज़ को। आप चाहे तो मोज़रेला चीज़ के ऊपर कॉर्न भी लगा सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर चॉप्ड कैप्सिकम ली है जो मैं लगा रही हूँ। आप डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की कैप्सिकम भी यूज़ कर सकते हैं, रेड एंड येलो। और इसके बाद मैं इसके ऊपर लगा दूँगी oregano and red chilli flakes. इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और अब मैं इसको किनारों से पानी से चिपका दूंगी। थोड़ा-थोड़ा पानी हमें किनारों पर लगाना है इसके। तो इसी तरह से आपको भी थोड़ा-थोड़ा पानी इसके किनारों पे लगा लेना है। तो अब हमने इसे इस तरह से फोल्ड करना है और बिल्कुल इसके किनारे एक दूसरे से चिपका देने हैं। और इसके ऊपर हम इस तरह से कट लगाएंगे नाइफ से। ये हमें सिर्फ ऊपर ऊपर कट लगाने हैं।
और अब हम इसके ऊपर हमारा गार्लिक बटर अच्छे से स्प्रेड करेंगे। साथ ही हम इसके ऊपर लगाएँगे ओरिगैनो एंड चिली फ्लेक्स। तो अब हम इसे अपनी जो हमने फॉयल लगाकर प्लेट तैयार की है, उस पर हम इसे रख देंगे और इसे हम कढ़ाई पे रखेंगे। कढ़ाई में ये 20 से 25 मिनट में लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इसे रखना है, क्योंकि इसमें टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। हम इसे एक प्लेट से ढक देंगे और आफ्टर 20 मिनट्स जब मैं इसे देखती हूँ तो ये बिल्कुल रेडी है। ये बहुत ही अच्छा क्रिस्पी और क्रंची लग रहा है देखने में, बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब मैंने इसे बाहर निकाल लिया है। ये बिल्कुल Domino's Style बना है और आप इसे घर पर बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट से बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो please do like, subscribe my channel. Thank you.